आज हम आपको बताने जा रहे हैं कहाँ पर टिक टॉक स्टार्स ने लाइफ पर्फॉर्मेंस दी, सेलिस्टिल हाइट्स अपार्टमेंट में क्या हुआ, सेक्टर 23 के कॉम्यूनिटी हॉल में किसने किया संगीत का कारेक्रम और कहाँ पर हुई बुक लाउंच सुख दुख के साथी संस्ता द्वारा चलाय जा रहे विश पर्यावरन दिवस के कारेक्रमों का हाली में समापन किया गया, जिसमें जाने माने पर्यावरन विद श्री रमेश मुमुक्षु जी ने आकर एर पोल्यूशन और उससे संबंदिद अलग-अलग समस्या और उनसे बचने के तरीके के बारे में बताया और इसे विशे पर चर्चा करी और वहां सभी उपस्तित लोगों ने इस विशे पर अपने अलग-अलग विचार रखे कवित्री केशी गुपता की काव्य एक्रती रू की आवास का लोकार पण हुआ इस कारिक्रम में मुख्य अतीती थे पूर्व राजजेपाल सयद सिपते रजी और इस कारिक्रम की अध्यक्षता की सर्वभाशा टरस्ट के अध्यक्ष शिरी अशोक लव जी ने और यह कारिक्रम हुआ था द्वारका सेक्टर 10 में स्थित जैन मंदिर में, केशी कुपता जी ने अपनी पुस्तक में से कुछ कविताएं भी सुनाई और इस मौके पर बहुत सारे कवी लेखक मौजूद थे। क्याप में करीब 50 लोगों ने भाग लिया और हर एज ग्रूप के लोगों ने अपना हेल्थ चेकप कराया। इस फाउंटेशन के तरफ से रतना जी ने यह बताया कि हेल्थ चेकप के बाद लोगों को दवाईयां भी दी जाएंगी। परमार्थी को केवाई लेग रुपे प्रती दिन का आपका योगदान भी द्वारका को इस तरह साफ सुत्रा और सुन्दर बनाये रखने में काफी सायक सिद्ध होगा। सेक्टर 23 कॉम्निटी हॉल में द्वारका कलक संगम की ओर से एक संगीत का कारेक्रम आयोजित किया गया। जिसमें द्वारका कलक संगम के जो मेंबर्स हैं उन्होंने गाने गाए और यह कारेक्रम अपने आप में एक बहुत ही अच्छा कारेक्रम होता है जिसमें सब लोग बड़े मन से बड़े दिल से गाने गाते हैं और एंजॉय कर दे हैं। द्वारका सेकтор दो इस्थित सैलिस्टिल हाइट अपांने एक हैल्थ केम्प औरगनाईस किया, इस कैम्प का औरगनाईस किया था अकाश हैल्थ केर ने और इसमें बलड इन्वेस्टिगेशन के साथ-साथ बौन डेनसिटी के टेस्ट भी किये गये। नियूरोपैथी, लंग फंक्शनल टेस्ट भी यहां पर किये गए, इसका लाप सोसाइटी में रहने वाले और आसपास के लोगों ने उठाया टिक टॉक, जैसे कि आप सभी जानते हैं, टिक टॉक आजखिल की जेनरेशन यंग्स्टर्स में काफी फेमस है, तो इसी के लिए टिक टॉक स्टार्स के लिए जनकपूरी के दिल्ली हार्ट ऑडिटोरिया में स्टार सेलिब्रिटी द्वारा मेगा इवेंट का कारेकरम हुआ ये इवेंट नीलम शुकला के द्वारा और्गनाईज कराया गया, जिसमें टिक टॉक वीडियो आप में अपनी पैचान बना चुके और लाखो फैंस को अपनी वीडियो के दिवाना बना चुके सितारे उपस्तित हुए, और टिक टॉक स्टार्स ने वहां बैठे दर्शक वो को अलग-अलग गानों पर लाइफ परफार्मेंस दे कर उनका मनुरंजन किया, नीलम शुकला और उनके साथी ने बताया कि उनका उद्देश्य ये है कि यंग्स्टर्स को एक मंच दिया जाए, ताकि वो अपने अपने टैलेंट को आगे ले जा सके अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब चैनल पे देख रहे हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें और अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पेज पे देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें अगर आप वेबसाइट पे देख रहे हैं तो सब्सक्राइब करें और सुनते रहें रेडियो द्वार का एक कदम कल की ओर